नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mukta Dixit एस्ट्रोलॉजर। आज हम बात कर रहे हैं 28 अक्टूबर को पड़ने वाले चंद्र ग्रहण की। जी हाँ दोस्तों, इसकी टाइमिंग क्या हो सकती है और हमें कौन से कार्य करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, किस प्रकार से इसके नियमों का पालन करना चाहिए, वह सभी आप लोगों को बतलाऊंगी। तो 28 अक्टूबर को जो है 2023 में चंद्र ग्रहण लग रहा है और यह एक खगोलीय घटना होती है, लेकिन इसका प्रभाव मानव जीवन पर हमको देखने को मिलता है। और इसकी कुछ सीमाएं भी बतलाई गई हैं कि किस प्रकार से हमें ग्रहण के समय रहना चाहिए। <clears throat> तो जी हाँ दोस्तों, 28 अक्टूबर को जो है ग्यारह बजकर तीस मिनट रात्रि से यह प्रारंभ हो जाएगा और इसका जो समापन होगा तीन बजकर छप्पन मिनट पर होगा। इसके साथ चंद्र ग्रहण का जो है विशेष समय रहेगा एक बजकर पाँच मिनट पर यह स्पर्श रहेगा और रात में एक बजकर चौवालीस मिनट पर इसका मध्यकाल होगा और मोक्ष जो होगा रात्रि में दो बजकर चौबीस मिनट पर होगा। तो यह रही ग्रहण की विशेष जानकारी। इसके बाद ग्रहण जो पड़ता है इसमें हमें बहुत से कुछ नियमों का पालन करना पड़ता है जो, जो कि हमारे स्वास्थ्य पर भी प्रभाव प्रभाव छोड़ते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, ग्रहण जो कि संपूर्ण भारत में देख देखा जाएगा और खग्रास चंद्र ग्रहण है, इसके साथ यह ग्रहण जो है विदेशों में भी हमको देखने को मिलेगा। ग्रहण के समय में हमें कौन से कार्य नहीं करना चाहिए, तो जो कल ग्रहण की सूतक शुरू हो जाएगी अट्ठाईस तारीख को शाम को चार बजकर पाँच मिनट से इसका सूतक शुरू हो जाएगा। सूतक के दौरान भोजन आदि बनाना, खाना, ये सारे कार्य निषिद्ध रहते हैं। इसके साथ जो है अशक्त यानी कि रोगी जन रहते हैं, बाल वृद्ध रोगी, यह अपना पथ्य दवाइयाँ आदि ले सकते हैं। इसके साथ इन्हें कोई प्रतिबंध नहीं लगता है। और इसके साथ जो है सभी देव स्थानों पर जो है दर्शन और पट बंद कर दिए जाते हैं। घरों में भी हम भगवान को स्पर्श नहीं करते हैं। ग्रहण काल के दौरान दोष पड़ता है। दूर से ही आप बैठ करके भजन पूजन अपने मंत्रों का जाप करके मंत्रों को सिद्ध कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ जिन महिलाओं को जो गर्भस्थ शिशु रहते हैं, जिन महिला जो महिलाएं गर्भवती रहती हैं, उन्हें चंद्र ग्रहण का दर्शन नहीं करना चाहिए। और ग्रहण के विशेष काल में दरवाज़ा, चटकनी आदि लगाना और इसके साथ चक्कू आदि से फल फूल या कोई भी चीज़ काटना निषिद्ध रहता है, नहीं तो इसका प्रभाव शिशु पर पड़ता है। और ऐसी स्थिति में जो है महिलाओं को चंद्र का दर्शन, चंद्र ग्रहण का दर्शन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। और इसके साथ जो है इस प्रकार से, और जब ग्रहण समाप्त हो जाता है तो उसके बाद शुद्ध स्नान करने के बाद ही हमें अपने घर में शुद्धि करके, यानी कि घर में साफ़ सफाई करके गंगा नर्मदा जल जरूर छिड़कना चाहिए और इसके साथ फिर हमें भगवान की पूजा करना चाहिए।
और इसके साथ जो है मेष राशि वालों पर ग्रहण का विशेष प्रभाव देखने को मिलेगा, कष्टकारी है। वृषभ राशि वालों के लिए मध्यम फल देने वाला रहेगा। मिथुन राशि वालों के लिए जो है श्रेष्ठ प्रभाव रहेगा। कर्क राशि वालों को कष्ट हो सकता है। इसके साथ सिंह राशि वालों के लिए श्रेष्ठ है और कन्या राशि वालों के लिए मध्यम फल देने वाला है। तुला राशि वालों को अच्छा फल देने वाला है। वृश्चिक राशि वालों के लिए हानिकारक है। धनु राशि वालों के लिए शुभ फलकारी है। मकर राशि वालों के लिए शुभ फलकारी है। इसके साथ जो है कुंभ राशि वालों के लिए सामान्य फल रहेगा और मीन राशि वालों के लिए कष्टकारी रहेगा। तो इस प्रकार से जिन भी राशियों को कष्टकारी, कष्ट के योग बने हैं, ऐसे जो है कोई भी लोग चंद्र ग्रहण का दर्शन ना करें और कभी भी नग्न आँखों से जो है चंद्र ग्रहण का दर्शन नहीं करना चाहिए, इसका असर आँखों पर पड़ता है। तो जी हाँ दोस्तों, यह रही छोटी सी खास जानकारी जो कि चंद्र ग्रहण पर थी। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।